हेलो बच्चों कैसे हैं आप सब मैं आप सब का वेलकम करता हूँ यूट्यूब चैनल ऑग केटी क्लासिज आई होप आप सब बढ़ी आओंगे आज हमें क्लास नाइन का दा फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ हमारा जो चैप्टर हमने स्टार्ट किया था उसके नेक्स ल जैसे का दुका दूबारा ये वीडियो रिकोर्ड करनी पड़ रही है तो सामने देखना बच्चों हो अगर मैं सेलव ओल की बात करूँ अगरत अगर ये मालूं के बढ़ laund तो मियूज यह मेरी अगर गोल आई में सेल मेंब्रेंड हैं टो उसके रॉट जो एक वोल present होगी एक गोल protecting layer present होगी उसको बोलेंगे बेटा जी cell wall, अगली बार कहता है cell wall present only in the plant cell very important point है, animal cell में cell wall नहीं होती important point note कर लेना, cell membrane दोनों में present होती है plant cell और animal cell but cell wall सिरफ किस में present होगी बेटा जी, plant cell में वो animal cell में नहीं होगी बहुत important point है ये भी next point कहता है, the cell wall is made up of cellulose material मतलब जो हमारी cell membrane थी वो किस की बनी होई थी बेटा जी, वो बनी होई थी protein की और lipids की लेकिन अगर मैं cell wall की बात करूँ वो बनी होते है किस की cellulose material की, अगला point कहता है in cell wall non-living cell are present cell membrane में कुन से present है living cell, बट cell wall किस की बनी होती है non-living cell, cell wall permeable in nature, देखो हमारी cell membrane कैसी थी मैं compare कर रहा हूं दोनों को, cell membrane थी semi permeable nature की, लेकिन हमारी जो cell wall है, permeable in nature है function क्या है, मैं देखो it protect the cell, ये protect करती है cell को, कैसे जराध्यान से देखना सबसे पहले देखो, अगर देखो, cell है, मालीज ये मेरा cell है उसके तरफ अगर मैंने water भर दिया उसके तरफ कैसे ही मैंने पानी बढ़ दिया, तो क्या होगा, पानी अंदर जाना शुरू होगा, पानी अंदर जाना शुरू होगा, तो वो क्या करेगा, ये मेरा अगर water अंदर जाना शुरू करेगा, तो cell के उपर क्या pressure apply करेगा cell के उपर pressure apply करेगा और उस pressure वो बोलते है the pressure applied by the water on the cell is called trigger pressure, वो pressure क्या होता है trigger pressure, अब जो trigger pressure है वो क्या करेगा, cell को बार की दिर्फ धक्का मारेगा, अगर cell wall present नहीं होगी, तो बेटा जी cell क्या हो जाएगा, brust हो जाएगा तूर जाएगा, अगर cell wall present है, तो क्या function करेगी वो उसको कहते हैं, the property cell wall the property of cell wall to protect the brusting of the cell, जो cell को brusting होने से बजाती है, उस cell wall की property को कहते है, tergidity from the trigger pressure अगर tergidity जादा हुआ, तो cell brust हो जाएगा, लेकि cell wall के पास क्या property है, tergidity बजाएगी, वो protect कर लेती है cell को brust होने में, अगर एक activity में perform करता हूँ बेटा जी, जर अध्यान से इस activity को भी देख लेना, अगर मैं cell को क्या करता हूँ, गरम पानी में boil कर देता हूँ, अगर मैं cell को गरम पानी में boil कर देता हूँ, तो होता क्या है बेटा जी, जो उसकी cell wall है ना, वो breast, वो तूट जाती है destroy हो जाती है, अगर cell wall तूट जाएगी, तो target pressure बढ़ेगा तो cell क्या हो जाएगा, brust हो जाएगा, क्यों क्योंकि अब tergidity कहां से आएगी क्योंकि cell wall है नहीं, वही मैंने लिखा है if the cell wall boil the cell will boil the cell wall will destroy cell wall destroy जाएगी, do it जिसके current tergidity property will be removed, tergidity property खतम, वो कि cell wall खतम हो गया and the cell will brush if high amount of water enter in the cell, बिलकुल क्लियर से बात है, ये activity जो कि मैंने आपको क्या, पानी की तरह क्लियर कर दी, मिलते हैं बेटा जी अगली क्लास में, difference between cell wall and cell, फिर पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए